कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel NewsMarkets24। आज की खबरों में हम बात करेंगे खाद्य तेल के मार्केट के बारे में। आज जानेंगे क्या कीमतें देखी जा रही हैं सोया, सरसों और पामोलिन के बाजार में। लोकल मिलों के बाजार में आज क्या क्या रेट चल रहे हैं, किस तरह का कारोबार और ट्रेंड मार्केट में आज देखा जा रहा है, आपको विस्तार से इस बारे में बताएंगे, इसलिए आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। तो सरसों के बाजार में से जो सपोर्ट मिल रहा है, सरसों तेल का जो सपोर्ट मिल रहा है, उसको देखते हुए सोयाबीन के मार्केट में हल्की फुल्की रिकवरी आपको देखने को मिल सकती है। सोया तेल के मार्केट में बाजारों में थोड़ा बहुत सुधार जरूर है, बहुत ज़्यादा गिरावट तो नहीं है, लेकिन सोयाबीन में बहुत ज़्यादा तेज़ी देखी नहीं जा रही है। आज देखा जाए तो आज जो कारोबार देखा गया है उसमें बाजारों में 10 से लेकर 20 रुपए बाजारों में हल्का बढ़कर कारोबार हुआ है, लेकिन बहुत ज़्यादा तेजी के साथ कामकाज देखा नहीं गया है। कांडला बंदरगाह पर सीपीओ आठ सौ इकहत्तर पर है, जबकि आरबीटी का रेट 910 है। सोयाबीन में वैश्विक आपूर्ति घटने की धारणा से शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड में सोया तेल और सोयाबीन में तेजी आई। हालांकि घरेलू सोयाबीन आपूर्ति दो से दो लाख पच्चीस हजार की आसपास की बोरी की चल रही है, जिससे आपूर्ति पर्याप्त है। सोया मील में मांग में सुधार है, जिससे सोया तेल में तेजी की संभावनाएं हैं, लेकिन सोयाबीन में बहुत ज्यादा तेजी नजर नहीं आ रही है। सोयाबीन के बाजार के बारे में अगर रेट के बारे में अगर बात करते हैं तो महाराष्ट्र में जो आज रेट देखा जा रहा है, लातूर में ऑक्टागन प्लांट का वो सैंतालीस सौ पचास है, धनराज प्लांट में कीमतें अड़तालीस सौ पच्चीस है, एरियन प्लांट का रेट सैंतालीस सौ पचास है। विजय प्लांट में आज की कीमतें सैंतालीस सौ पचास देखी जा रही हैं। धुलिया में डिसान प्लांट में आज का रेट सैंतालीस सौ सत्तर है। नारियल में श्रीनिवास कैटरफील्ड प्लांट में आज की कीमतें छियालीस सौ चालीस देखी जा रही हैं। सोया ऑयल में रेट महाराष्ट्र में आज डिसान प्लांट में नौ सौ पचपन है, धनराज प्लांट में आज का रेट नौ सौ पैंतालीस देखा जा रहा है। एग्रो प्लांट में कीमतें आज की नौ सौ पैंसठ चल रही हैं। गोयल प्लांट का आज का रेट नौ सौ पचहत्तर रुपये देखा जा रहा है। सोयाबीन में कीमतें मध्य प्रदेश में अगर बात करते हैं तो बाजारों में सोयाबीन प्लांट में प्रकाश प्लांट का रेट अड़तालीस सौ पंद्रह है, पंद्रह है। प्रेस्टीज प्लांट में कीमतें सैंतालीस सौ साठ रुपये देखी जा रही हैं। धनुका प्लांट में आज का रेट अड़तालीस सौ पच्चीस है। सावरिया प्लांट में कीमतें अड़तालीस सौ पच्चीस चल रही हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश में सोया ऑयल में धनुका प्लांट में आज का रेट नौ सौ पचपन है। प्रकाश प्लांट में कीमतें नौ सौ साठ हैं। अभी प्लांट का रेट नौ सौ बासठ है और महेश प्लांट में नौ सौ साठ रुपये तक का आप बाजार में यहाँ से रेट देखकर चल सकते हैं। ओवरऑल मार्केट में जो आज का कारोबार देखा जा रहा है वो सोयाबीन में बहुत ज़्यादा गिरावट का नहीं है, हल्का फुल्का बढ़ के कारोबार जरूर हुआ है। सरसों का मार्केट ज़बरदस्त तेज है। सरसों के बाजार में आपको बहुत ज़्यादा गिरावट के साथ कारोबार देखना देखने को नहीं मिलेगा। कल के दिन अगर रेट के बारे में बात करते हैं तो तिरसठ सौ के आसपास का मार्केट में आज रेट देखा जा रहा था। बाजारों में बहुत ज़्यादा सरसों सीड में गिरावट दर्ज नहीं करी जा रही है, लेकिन क्योंकि एक्सपायरी के दिन चल रहे हैं, मंथ एंड है, तो बाजारों में उस चीज़ का आपको इफेक्ट जरूर देखने को मिल सकता है। हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग भी बन सकती है। अब बात करेंगे खबरों में आगे किस तरह से कारोबार विदेशी मार्केट में आज चल रहा है, लोकल मिलों में आज होलसेल में क्या कीमतें चल रही हैं, आपको विस्तार से इस बारे में बताएंगे। मगर उससे पहले अगर आपको खाद्य तेल मार्केट से जुड़ी बाजारों में तेजी मंदी की जानकारी चाहिए, बाजारों में अगर आप जानना चाहते हैं किस तरह से कारोबार आने वाले टाइम में देखा जाएगा, मार्केट प्रेडिक्शन क्या रहेगा और जो जून का महीना है वैसे उसमें आपको कैसा कारोबार देखने को मिलेगा, तो, तो आप पूरी जानकारी के लिए मंडे टू फ्राइडे होने वाला मॉर्निंग का 9:45 का लाइव सेशन हमारा ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप अभी व्हाट्सएप पे कॉल करके हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजार के बारे में, तो अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में मजबूत निर्यात के कारण केएलसी ने आज भी अपनी बढ़त जारी रखी है। आज चीन के डीसीई और सीबीओटी सोया तेल में मजबूती के चलते केएलसी को हल्का समर्थन मिला है। केएलसी में सभी महीनों के अनुबंध अब 400 रेजिस्टेंस के स्तर को आजमा रहे हैं। पाम तेल के निर्यात में सुधार के कारण ये उल्लेख किया गया है कि केएलसी जल्द ही 4000 के स्तर को पार कर सकता है। आने वाले हफ्तों में केएलसी तेजी मंदी के साथ बयालीस सौ से लेकर बयालीस सौ पचास की ओर बढ़ सकता है। आने आगे की तेजी मलेशिया की मई महीने की palm oil stock stock report पर निर्भर करेगी। उत्पादन निर्यात से ज्यादा है, इसीलिए पाम तेल का स्टॉक बढ़ने का अनुमान है। मलेशिया में पाम ऑयल का स्टॉक बढ़ने से केएलसी पर कुछ दबाव देखा जा रहा है। कुल मिलाकर खाद्य तेल बाजार का रुख पॉजिटिव नजर आ रहा है। सोया तेल में आज एक से दो रुपए प्रति के एक से दो रुपए प्रति किलो तक की बढ़ने का अनुमान है। वहीं पाम तेल स्थिर है, पाँच रुपए प्रति किलो से लेकर पाँच रुपए प्रति दस किलो तक बाजार आज बढ़ सकता है। अब बात करते हैं किस तरह से कारोबार देखा जा रहा है, लोकल मिलों में आज क्या कीमतें चल रही हैं। तो आज जो रेट से देखा जा रहा है, बावर्ची ब्रांड में पंद्रह किलोग्राम में वनस्पति में सोलह सौ अस्सी चल रहा है। पामोलिन में कीमतें पंद्रह किलोग्राम में पंद्रह सौ पचास, एक लीटर का रेट चौरानवे रुपये पचास पैसे देखा जा रहा है। सोया ऑयल में कीमतें आज की पंद्रह किलोग्राम में सोलह सौ पच्चीस हैं। सोया ऑयल में एक लीटर में रेट अट्ठानवे है। फॉर्चून में कीमतें पंद्रह लीटर में सोलह सौ नब्बे देखी जा रही हैं। एक लीटर फॉर्चून का रेट एक सौ बीस चल रहा है। बेस्ट चॉइस में सोया रिफाइंड में जो आज की कीमतें हैं वो तिरानवे हैं। पामोलिन का रेट नवासी है। बिनौला में कीमतें दस किलोग्राम में नौ सौ अस्सी हैं। सनफ्लावर का रेट दस किलोग्राम में नौ सौ अस्सी है। मूंगफली में कीमतें दस किलोग्राम में चौदह सौ अस्सी देखी जा रही है। उत्तर प्रदेश में आज का रेट राइस ब्रांड में आप तिरानवे रुपये देखकर चल सकते हैं। सोया ऑयल में कीमतें निन्यानवे हैं। सोया डियो का रेट सत्तानवे है। मस्टर्ड में उत्तर प्रदेश में आज की कीमतें एक सौ बाईस, एक्सप्रेस का रेट एक सौ बीस चल रहा है। पामोलिन में तिरानवे रुपये पचास पैसे तक का बाजार में आपको यहाँ से आज के दिन रेट देखने को मिल सकता है। इसके अलावा बात करते हैं अगर सरसों के बाजार के बारे में, तो सरसों के मार्केट को लेकर भी बाजारों में जो खबरें आ रही हैं उनके मुताबिक सरसों में मंगलवार के दिन जबरदस्त तेजी के साथ कारोबार देखा गया था। जयपुर में दो सौ पच्चीस से लेकर भरतपुर में जयपुर में दो सौ पच्चीस रुपए, भरतपुर में तीन सौ रुपए के आसपास रेट बढ़ गए थे। लेकिन हेफेड बिक्री नोटिस बाजार से सौ से एक सौ पच्चीस रुपए तक का मंदा दर्ज किया गया है। हेफेड में हेफेड की इक्कीस और पंद्रह हजार टन की बिक्री नोटिस से ज़्यादा असर नहीं होगा, क्योंकि हेफेड सरसों की क्वालिटी भी इस वक्त कमज़ोर है। साथ ही सरसों तेल में बयालीस रुपए प्रति दस किलो की तेज़ी एक दिन में आई, जो कि सरसों में गिरावट आने नहीं देगी। सरसों में एक महीने में एक हज़ार रुपये से ज़्यादा की तेज़ी देखी जा चुकी है और आगे जुलाई तक पाँच सौ रुपये और भी बढ़ने का अनुमान नजर आ रहा है। और मूंगफली तेल को अगर देखते हैं तो चौदह सौ पैंसठ से चौदह सौ पचहत्तर रुपये तक का एक दायरा बना हुआ है, मार्केट इसे छोड़ नहीं सकता है। मानसून आते आते पंद्रह सौ रुपये तक का रेट भी हो सकता है। बिनौला में नौ सौ पैंतीस रुपये के आसपास का रेट है, जल्द ही ये रेट नौ सौ पचास रुपए का और लेवल भी पार कर सकता है। अब बात करते हैं सरसों के बाजार के बारे में, तो थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग बाजारों में बनी रही क्योंकि एक्सपायरी चल रही है और हेफेड की तरफ से जो खबरें आ रही हैं उसका भी आपको बाजारों में थोड़ा बहुत असर तो देखने को मिल ही सकता है। जयपुर में रेट बासठ सौ पचहत्तर है, दिल्ली का रेट इकसठ सौ पचास है, सरसों सीड का रेट है ये बरवाला में कीमतें सत्तावन सौ पचास, ग्वालियर का रेट सत्तावन सौ पचास है। हिसार में आज कीमतें अट्ठावन सौ है, गोलकोटा का आज का रेट छह हज़ार पचास है। मस्टर्ड ऑयल में कीमतें एक्सप्रेस में जयपुर में ग्यारह सौ पचासी है, दिल्ली का रेट ग्यारह सौ सत्तर है, भरतपुर में कीमतें ग्यारह सौ साठ है। कच्ची घानी में कीमतें जयपुर में ग्यारह सौ पचानवे, कोटा का रेट बारह सौ दस है, भरतपुर में कीमतें ग्यारह सौ पचासी। इसके अलावा प्लांटों के बारे में अगर बात करते हैं, छाछठ सौ रुपये तक का रेट सलोनी शमशाबाद में है, पचास रुपये तक यहाँ दाम घटे हैं। सलोनी डिगनेर में कीमतें छाछठ सौ है, जहाँ पचास रुपये तक की गिरावट दर्ज करी गई है। सलोनी अलवर में कीमतें आज की पैंसठ सौ पच्चीस देखी जा रही हैं, जहां पचास रुपए तक की गिरावट दर्ज करी गई है। सलोनी कोटा में आज का रेट पैंसठ सौ पच्चीस है, जहां पचास रुपए तक की नरमी के साथ कारोबार हुआ है। ओवरऑल मार्केट में जो आज का ट्रेंड है वो आपको पॉजिटिव ही देखने को मिलेगा। सरसों में मांग बढ़ने की वजह से बड़ा उछाल है। हेफेड में सरसों, हेफेड की खबरों से थोड़ा बहुत दबाव बाजारों में बना रहेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा गिरावट एकदम से आने का अनुमान नहीं है। जैसा कि अभी आपको बताया कि मार्केट में जितना दाम अभी बढ़ चुका है उसमें अगर देखते हैं तो बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी। सरसों तेल में चालीस से पचास रुपए तक की बाजारों में तेज़ी आ चुकी है, तो यहाँ से नीचे जाना बहुत मुश्किल है। ज़रूरत के हिसाब से आप बाजारों में गिरावट पर खरीदारी जरूर कर सकते हैं और एक्सपायरी को देखते हुए टाइम टू टाइम आप ऊपर इस तरह से यहाँ पर सतर्क रहकर अपना प्रॉफिट बुक करना बिल्कुल ना भूलिए। बहुत ज़्यादा गिरावट एकदम से आने का अनुमान नहीं है। जैसा कि अभी आपको बताया कि मार्केट में जितना दाम अभी बढ़ चुका है उसमें अगर देखते हैं तो बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं आएगी। सरसों तेल में चालीस से पचास रुपए तक की बाजारों में तेज़ी आ चुकी है, तो यहाँ से नीचे जाना बहुत मुश्किल है। ज़रूरत के हिसाब से आप बाजारों में गिरावट पर खरीदारी जरूर कर सकते हैं और एक्सपायरी को देखते हुए टाइम टू टाइम आप ऊपर इस तरह से यहाँ पर सतर्क रहकर अपना प्रॉफिट बुक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज खबरों में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और खाद्य तेल बाजार से जुड़ी हर एक खबरों के लिए NewsMarkets24 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching bureau report NewsMarkets24.